नमस्कार आप देख रहे हैं रिपोर्ट्स इंडिया भारत ने पेस की मानवता की मिसाल चीन में फसे 323 भारतियों के साथ मालदीव के साथ लोगों को भी लेकर आई एर इंडिया जहां एक तरब पाकिस्तान अपने ही नागरिकों को देश वापस लाने से इंकार कर रही है वहीं भारत सरकार न सिर्फ भारतियों को चीन से बाहर निकाल रही है बलकि मालदीव के लोगों को भी सुरक्षित भारत ला रही है चीन के वोहान प्रांत में कोरोना वाइरिस के चलते वहां फसे भारतियों को भारत वापस लाने वाली एर इंडिया की दूसरी फ्लाइट रभिवार को दिल्ली पहुँचेगी बताया गया है कि ये फ्लाइट वोहान से तीन बचकर दस मिनट में रवाना हुई ये स्पेशल फ्लाइट नौ बचकर चालीस मिनट पर दिल्ली पहुचेगी इस स्पेशल फ्लाइट में 323 भारतिय नागरिक सवार है इसके साथ ही मालदीव के साथ लोगों को भी इसी विमान से वापस लाय जा रहा है चीन में भारत के राजदू विकरम मिस्री ने कहा कि वहान से दिली के लिए रवाना हुई एर इंडिया की दूसरी स्पेशल फ्लाइट में 330 लोग है मालदीव के नागरिकों को भी वहान से भारत लाय जाने पर मालदीव ने भारत का आभार जिताया है मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला साहित ने कहा कि वहान चीन में साथ मालदीव एर इंडिया की विसेश उडान पर दिली पहुँचे उन्हें दिली में ही इलाज के लिए एक निस्चित अवधी तक रखा जाएगा इसके लिए पीम नरेंद्र मूदी और विदेश मंत्री डॉक्टर जय संकर का आभार प्रकट करता हूँ चीन में फैले एक हातक कुरोना वाइरस संक्रमण के कारण मरने वालों की संख्या बढ़कर 304 हो गई है और इससे 14,380 लोगों के संक्रमित होने की पुस्टी हुई है राष्ट्रिय स्वास्त आयोग ने अपनी दैनिक रिपोर्ट में बताया कि सनिवार तक इस बिमारी के कारण 304 लोगों की मौत हो गई और 14,380 लोगों के इस विसानू से संक्रमित होने की पुस्टी हुई है चीन के एनेचसी के अनुसार सभी लोगों की मौत हुबई प्रांट में हुई है आयोग ने बताया कि सनिवार को इस संक्रमण के 4562 नए संदिग्ध मामले सामने आए उसने बताया कि सनिवार को 315 मरीज कंभीर रूप से बिमार हो गए और 85 लोगों को स्वास्त सुधार के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई आयोग ने बताया कि कुल 2110 मरीजों की हालत गंभीर बनी हुई है और कुल 2544 लोगों के इस वाइरस से संक्रमित होने का संदे है कुल 328 लोगों को स्वास्त में सुधार के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है चीन में कुरोना वाइरस ने महामारी का रूप ले लिया है कुरोना कुछ इस तरह खतरनाक हो चुका है कि अब वहाँ सड़कों पर लोगों के शव मिल रही है राह चलते ही लोगों के अचानक गिर कर मौध हो रही है ये हम नहीं कह रहे हैं वहाँ की तस्वीरे कुछ ऐसा ही कह रही है एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन के वहान सहर में ऐसे मामले सामने आ रही है मास्क लगाए हुए एक साइकल चालक अचानक गिरा हुआ मिलता है और जब उसके पास मैडिशन की टीम पहुँच कर देखती है तो वो मरा हुआ मिला गौर्टलब है कि कोरोना वाइरस की चलती वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजिशन डबलु एचो ने वैस्विक स्वास्त आपातकाल खोशिक किया है जबकि चीन ने कहा है कि सभी देशों को जिम्मिदार बरताव करना चाहिए और अत्यधिक प्रतिकिरिया से बचना चाहिए चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने कहा कि वे सभी विदेशी नागरिकों की सुरक्षा करने का आस्वासन देते हैं WHO के मताबिक भारत समेट 21 देशों में कोरोना वाइरस संक्रमर के मामले सामने आ चुके हैं इनमेचीन, हॉंग कॉंग, दक्षिन कोरिया, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, भारत, स्रिलंका, नेपाल, थाइलंड, मलेसिया, कंबोडिया, जापान, उस्ट्रेलिया, सिंगपुर, ताइवान, मकाव, वियतनाम, यूएई, रूस और ब्रीटेन सामिल है आज इस रिपोर्ट में बस इतना ही, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले रिपोर्ट्स इंडिया की खबर